नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study for UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 23 अगस्त 2024 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर आर्टिकल डिस्कशन का ये वीडियो होगा। कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आज, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। बिहार का पहला सुपर कंप्यूटर जिसका निर्माण बिहार में हुआ है, उसको भी आज हम लोग देखने वाले हैं। परम बुद्धा नाम है उसका। उसके अलावा महिला सुरक्षा को लेकर डिटेल आर्टिकल डिस्कशन करेंगे हम लोग। चर्चा में क्यों है ये तो आपको पता है। कंक्लूड करेंगे आज इस टॉपिक को। ये एक टॉपिक मात्र नहीं है, बहुत ही बड़ा इशू है, लेकिन हम इसको केवल टॉपिक के हिसाब से ही पढ़ेंगे, समझेंगे कि क्या क्या पहलू हैं, क्या कारण है, समाधान आपको ही सोचना पड़ेगा। उसके अलावा त्रिपुरा का एक डैम है जिस पर आरोप ये लग रहा है भारत के ऊपर में। बांग्लादेश के कुछ एक्टिविस्ट ने आरोप लगाया कि भारत ने बांग्लादेश में बाढ़ लाया है, भारत के कारण से बांग्लादेश में बाढ़ आया है और ये आरोप लग रहे हैं। भारत सरकार ने इसका खंडन किया है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो है, विदेश मंत्रालय, उसने बोला है कि ये जो आपने ब्लेम लगाया है ये बहुत ही गलत है, इस तरह का कुछ भी भारत ने नहीं किया है। तो कौन सी नदी है, कौन सा डैम है, इसको भी देखेंगे हम लोग। और उसके अलावा एक और डिटेल न्यूज़ है जिसमें भारत सरकार जो है वो एक पोर्टल का निर्माण कर रही है। पोर्टल का निर्माण जिसके तहत बच्चों को इंटर्नशिप प्रोवाइड करवाया जाएगा। 5000 की मंथली इनकम उनकी सिक्योर की जाएगी। जो ग्रेजुएशन करके बच्चे आते हैं उनकी बात हम लोग कर रहे हैं। तो ऐसे ही कई सारे शानदार टॉपिक हैं जहां से पीटी मेंस में सवाल बन सकते हैं। एमपॉक्स का एक नया स्ट्रेन आया है, उसको भी देखेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा, बीच तक मत देखिएगा, अंत तक देखिएगा, इसलिए कह रहा हूँ बार बार, ताकि आप पूरा टॉपिक पढ़ें। आधा अधूरा टॉपिक पढ़ने का कोई मतलब नहीं बनता है। एक आधे स्टेटमेंट भी आ गया तो आपका फिर नुकसान हो जाएगा। अगले माह में सितंबर के दूसरे सप्ताह में या तीसरे सप्ताह में नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है। सीटों की संख्या लेकर कोई भी अपडेट नहीं है। न्यूज़पेपर अनेर गनेर कुछ भी छाप रहे हैं, कोई 250 बता रहा है, कोई 300, कोई 1000, कोई किसी को भी नहीं पता है। अभी तो बीपीएससी को भी नहीं पता है कि कितनी सीटें होंगी। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, आयोग को भी नहीं पता है, क्योंकि आयोग के पास सारी रिक्तियों की भर्ती अभी तक आई ही नहीं है। सभी विभाग ने भेजा ही नहीं है। कैसे भेजेंगे? रोस्टर ही तैयार नहीं है। रोस्टर कैसे तैयार हो जाएगा भाई जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला ही नहीं आया है। तो थोड़ा सा बुद्धि का उपयोग कीजिए। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा 10 सितंबर के आसपास, उसके पश्चात नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है और उसी के पास बाद तुरंत नहीं आ जाएगा, समय लगेगा, क्योंकि रिक्तियाँ भेजेंगे विभाग तब जाके नोटिफिकेशन बनेगा। एग्ज़ाम आपका नवंबर लास्ट में हो सकता है, ऐसा उम्मीद किया जा रहा है। नवंबर लास्ट तक आपका एग्ज़ाम जा सकता है, तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। देखिए कौन सा डैम है त्रिपुरा का, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दुम्बूर डैम है ये, और ये डैम त्रिपुरा में है।
ठीक है, त्रिपुरा में है। और ये जो डैम है किस नदी पर है? तो गोमती बोला जाता है बंगाली भाषा में, गोमती, या इसको गोमती कहा जाता है। ये गोमती लखनऊ वाला गोमती मत कीजिएगा, ये त्रिपुरा का है। त्रिपुरा में ही ये इस नदी का उद्गम होता है और ये बांग्लादेश में मेघना नदी में जाकर अपना मुहाना बनाती है, मेघना नदी में अपना मुहाना बनाती है। और इसी पर एक डैम बना हुआ था जिसमें बहुत सारा जल भर गया था और बांग्लादेश के लोग जो हैं आरोप लगा रहे हैं इस डैम से पानी छोड़ा गया जानबूझकर बांग्लादेश में बाढ़ लाने के लिए। वहीं भारत सरकार ने बोला है कि ये जो आरोप है ये बिल्कुल ही गलत है, इस तरह का कुछ भी नहीं हुआ है, ये बस एक नेचुरल कॉज है, बाकी भारत का इस बाढ़ में कोई भी योगदान नहीं है। बांग्लादेश का अगर आप मैप देखेंगे इस तरह से है, यहाँ पर त्रिपुरा है, तो इस इलाके में बाढ़ देखा गया है। तो आरोप लगा रहे हैं कि ये बाढ़ भारत के कारण से क्रिएट हुआ है, जबकि ऐसा नहीं है। ये भारत ने कभी भी बाढ़ या नेचुरल डिजास्टर का कभी उपयोग नहीं किया किसी देश को परेशान करने के लिए। तो ये एक बहुत ही गलत आरोप है। आप इस बांध के बारे में और उस नदी के बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा। त्रिपुरा में ही उस नदी का उद्गम होता, दुम्बर नामक ही जगह है जहाँ से उसका उद्गम होता है। मुहाना कहाँ पर है? तो मेघना नदी में अपना मुहाना बनाती है, त्रिपुरा में ही है ये, बस इसको ध्यान रखिएगा। भारत के जो प्रतिनिधि मंडल हैं वो मोहम्मद यूनुस से मिले, जो बांग्लादेश का भी शासक हैं, वर्तमान में अंतरिम गवर्नमेंट के हेड हैं, उनसे मिले और उन्होंने भारत के हाई कमीशन जो है उसके ऊपर हमलों को लेकर, उसके सिक्योरिटी को लेकर कंसर्न जाहिर किया है कि चूँकि हिंदुओं पर लगातार अटैक हो रहे हैं। आपको ये न्यूज़ नहीं पता होगा, मैं आपको बताता हूँ कि जो हिंदू एम्प्लॉय हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं और किसी भी विभाग में कोई एम्प्लॉय है, ज़बरदस्ती प्रदर्शनकारी उनको घेर कर उनका इस्तीफ़ा ले रहे हैं, उनसे रिज़ाइन करवा रहे हैं अपने अपने जॉब से। तो ये एक प्रवृत्ति देखी गई है सो कॉल्ड आंदोलन के बाद से बांग्लादेश में। स्थिति गंभीर है, अभी भी गंभीर है। न्यूज़ आने भले ही बंद हो गए वहाँ से, लेकिन स्थिति सही नहीं है। भारत के जो हाई कमीशन है उसके लेकर भी संकट है भाई कि उस पर अटैक ना हो जाए। रविन्द्रनाथ टैगोर तक की जिन्होंने मूर्ति तोड़ दी, तो आप उनकी मानसिकता समझ ही सकते हैं किस तरह का होगा, इसलिए कंसर्न जाहिर किया है। अब हम लोग जरा डिटेल में डिस्कस करेंगे महिला सुरक्षा को लेकर, जिसमें इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल आया था। देखेंगे क्या कारण है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, जो डेटा बताऊंगा उस डेटा को याद रखिएगा क्योंकि ये हॉट टॉपिक है इस बार का और पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, इसलिए डिटेल में इसको समझिएगा। मैं डिटेल में कह रहा हूँ, याद करने से भी ज़्यादा समझ बनाना चाहिए आपको इस टॉपिक का। देखिए क्या है आज का आर्टिकल। देखिए आर्टिकल में क्या है, इंडियन एक्सप्रेस में आया था Kolkata rape and murder case. अगर आपको वीडियो देर से मिले तो उसमें मान लीजिएगा कि यूट्यूब का योगदान है, क्योंकि जितनी बार मैं ये सब शब्द यूज करूँगा उतनी बार वो चेक करेगा, डिटेल में चेक करने लग जाता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। वीडियो देर मिले तो कोई बात नहीं, टॉपिक तो पढ़ाना ही है मुझे, कब तक मैं टालूँगा, इसलिए समझिएगा थोड़ा सा, ठीक है। और एक चीज़ मैं बताता हूँ, अगर आपको उत्तर लेखन या निबंध लेखन में जुड़ना हो तो आप मैसेज कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है, मेरे टेलीग्राम आईडी का लिंक रहता है, इंस्टाग्राम आईडी का रहता है, कहीं पर भी आप मैसेज करेंगे तो मैं आपको ऐड कर दूंगा, ठीक है। लिखना ज़रूरी होता है, लिखिएगा तभी आपका सोच और समझ जो है वो विकसित होता है थोड़ा सा।
सोचने की शक्ति मुख्य रूप से डेवलप होती है। आपकी एग्ज़ाम में आपको सोचकर ही लिखना पड़ता है, क्योंकि याद करके जितनी चीज़ें आप जाएंगे ज़रूरी नहीं कि उसी से सवाल आए। नए सवाल हर साल ही आपको दिखेंगे, ऐसे सवाल जहाँ पर वहीं पर आपको फ्रेम करना पड़ेगा। अगर समझ नहीं बनी रहेगी, लिखने का हैबिट नहीं रहेगा, तो आप सोच नहीं पाएंगे एग्जामिनेशन में, ठीक है। इसलिए जुड़िएगा अगर आपको जुड़ना हो आंसर राइटिंग से। देखिए क्या है कि इंडियन एक्सप्रेस में आया था, भारत महिलाओं के विरुद्ध अपराध एक व्यापक और अत्यंत चिंताजनक मुद्दा बना हुआ है। ये गंभीर इशू मुद्दा बना हुआ है। आज भी देश की 50% आबादी जो है वो सुरक्षित इसी देश में महसूस नहीं कर रही है। तो ये कहीं ना कहीं कंसर्न तो है ही। 50% आबादी खतरे में है, 50% आबादी से, है ना, तो ये तो खतरा तो है ही ना। कुछ तो ऐसा इशू होगा ही जिसके कारण सुरक्षित महसूस नहीं करते हैं। देखिए क्या है, जो लैंगिक समानता सामाजिक न्याय की दिशा में देश की प्रगति को चुनौती देता है। जहां हम इकोनॉमी की ग्रोथ की बात करते हैं, IT industry में हम सुपर पावर होने की बात करते हैं, आर्म फोर्सेज में दुनिया की चौथी बड़ी फोर्स हमारे पास, कभी कभी तीसरी भी बोला जाता है अमेरिका चीन के बाद, और युवाओं की शक्ति में हम दुनिया के पहले नंबर पर आते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहां पर हम दुनिया में टॉप 10 में आते हैं। लेकिन महिला सुरक्षा की जब बात आती है तो हम इतना पिछड़ क्यों जाते हैं? क्यों दिल्ली को रेप कैपिटल कह दिया जाता है विदेशी मीडिया के द्वारा, और भारत में इतने ज़्यादा होते हैं, तो क्यों इस तरह की घटनाएं आज भी घटित होती है हमारे समाज में? तो ये चिंता का विषय ज़रूर ही होना चाहिए, इससे बड़ा कोई इशू होना ही नहीं चाहिए। देखिए क्या है अगला, कोलकाता में जो हुआ वो आपको पता ही है, उस घटना को मैं दोहराऊंगा नहीं, वो बहुत ही ज़्यादा विभत्स घटना था। NCRB के वार्षिक रिपोर्ट से पुष्टित होती है कि विधायी उपायों, बढ़ती जागरूकता के बावजूद महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की घटनाएं चिंताजनक रूप से उच्च स्तर पर बनी हुई हैं। पिछले साल 56% था NCRB के हिसाब से महिलाओं के प्रति जो हिंसा हुआ है वो बढ़कर 62% हो गया है। यानी इकॉनमी बढ़ने के साथ साथ महिलाओं के प्रति हिंसा भी बढ़ रहा है। NCRB का डेटा जो होता है ये सजाकर कॉपी में रखने के लिए नहीं होता है, या केवल न्यूज़पेपर में पढ़ के गुजर जाने के लिए नहीं होता है, ये आपको हमेशा ही यूज करना होता है अपने तर्कों को मजबूत करने के लिए। उत्तर लेखन हो या निबंध लेखन हो, अपने तर्कों को मजबूत करने के लिए हमेशा ही इस डेटा का उपयोग कीजिए, बोलने में हो, लिखने में हो, सभी जगहों पर, क्योंकि ये गवर्नमेंट का मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अफेयर्स का ये डेटा होता है जो पूरे देश भर के पुलिस स्टेशन में दर्ज किए गए मामले के आधार पर तैयार किए जाते हैं। इसका ये भी तात्पर्य है कि जो मामले दर्ज नहीं किए गए हैं, FIR ही देश में कितने होते हैं। इतना विभत्स केस है कोलकाता का, इसमें भी FIR में देरी हुई है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सवाल पूछा कि आपने 3-4 घंटे की देरी क्यों की FIR की, पोस्टमार्टम के बाद FIR किया गया। आप समझ सकते हैं कितना विभत्स घटना है ये। तो जहां FIR नहीं होता तो वो NCRB record में नहीं आता है, यानी कि देश में स्थिति और भी ज़्यादा गंभीर है, NCRB जितना दिखा रहा है उसके तुलना में और भी गंभीर है, क्योंकि FIR नहीं दर्ज किए जाते हैं देश में सभी जगहों पर।
इस लगातार बनी रही समस्या की जड़ें भारत के जटिल सामाजिक ताने बाने में गहराई से धसी हुई हैं। ये कहा जा रहा है इस आर्टिकल में कि भारत का जो सामाजिक ताना बाना है उसमें इसका कारण कहीं न कहीं धसा हुआ है। जहाँ प्रतिसत्तात्मक मानदंड, जो पैट्रियार्की समाज है हमारा, आर्थिक असमानताएं, देखिए पढ़े लिखे लोगों की यही चीज़ दिक्कतें होती हैं, सांस्कृतिक प्रथाएं लिंग आधारित हिंसा को बढ़ावा देने के लिए आपस में मिल जाती हैं। वो अलग अलग कारणों को आपको समझाएंगे, इस पर डिटेल हर रोज़ आर्टिकल लिखे जाएंगे जिनका ज़मीनी हकीकत से कहीं तक कोई लेना देना भी नहीं होता है। कई बार इस तरह की चीज़ें भी आपको दिखेंगी। आर्थिक असमानताएं दुनिया में कहाँ नहीं है, ग्रामीण एरिया में है, शहरी एरिया में है, सभी जगहों पर है। क्या सभी जगहों पर अपराध समान रूप से होता है क्या? तो आप कॉज ढूंढने के चक्कर में कुछ भी तो नहीं कह सकते हैं। आर्थिक समानता एक छोटा सा कारण हो सकता है, सबसे बड़ा कारण क्या है? टैबो, भाई एक रूढ़िवादिता सबसे बड़ा कारण यही होता है। जबकि शहरी क्षेत्रों में मामला की रिपोर्टिंग और जागरूकता में वृद्धि देखी गई है। ग्रामीण क्षेत्र अभी भी सामाजिक कलंक और सहायता प्रणाली तक पहुंच की कमी के कारण रिपोर्टिंग की समस्या से जूझ रहा है। यही चीज़ मैंने आपको समझाया कि NCRB data जो है ये 100% ट्रू जो है वो स्थिति को नहीं दिखा रहा है, क्योंकि ग्रामीण एरिया या बैकवर्ड एरिया जो है अभी भी वहाँ पर मामले दर्ज ही नहीं होते हैं। इस जटिल समस्या से निपटने केवल मौजूदा कानूनों की अधिक प्रभावी ढंग से क्रियान्वित करना आवश्यक है, बल्कि बहुआयामी दृष्टिकोण भी अपनाना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इन्होंने बताया है कि हमें क्या करना पड़ेगा, समतामूलक वातावरण, सामुदायिक सहभागिता इत्यादि जैसे जो पहलू हैं उसको अपनाकर इस समस्या से निपटना पड़ेगा। ये छोटा सा इन्होंने इंट्रो दिया था इस आर्टिकल का। अब ज़रा इसको समझते हैं कि क्या क्या इसमें इन्होंने कहा है। महिला सुरक्षा संबंधी आंकड़े क्या क्या दिए हैं। समग्र आंकड़ों को अगर देखेंगे, NCRB की रिपोर्ट में बताया गया है कि 4,45,000 मामले दर्ज किए गए थे। प्रत्येक घंटे लगभग 51 प्राथमिकी यानी कि FIR दर्ज किए जाते हैं। क्राइम अगेंस्ट वुमेन की बात मैं कर रहा हूँ, एक घंटे में 51 FIR दर्ज होते हैं। रियल मामले कितने होते होंगे? ये पिछले वर्ष की तुलना में 4% की वृद्धि को दर्शाता है। पिछले साल की तुलना में इकोनॉमी का ग्रोथ अगर 7.5% है तो क्राइम अगेंस्ट वुमेन का ग्रोथ भी 4% पर है। दोनों साथ साथ बढ़ रहे हैं, कुछ तो समस्या है। महिला के विरुद्ध अपराध की दर प्रति लाख जनसंख्या पर 66.4 रही है, जबकि आरोप पत्र चार्जशीट दाखिल करने की दर 75.8 दर्ज की गई है। अपराध के प्रकार किस प्रकार के होते हैं, तो कई सारे ऐसे मामले हैं जहां पर किडनैपिंग है, अपहरण है, 18.7% मामले सील भंग करने के इरादे से हमला है, 7.1% मामले बलात्कार से संबंधित हैं। तो आप खुद ही समझ सकते हैं कितने गंभीर अपराध दर्ज किए जा रहे हैं। ये भारत सरकार कह रही है। सरकार को जब पता है तब कानून क्यों नहीं बनाए? क्या कठोर कानून एक माध्यम नहीं हो सकता है क्या? त्वरित कार्रवाई और कठोर कानून सबसे बड़ा माध्यम हो सकता है इस चीज़ से निपटने का। दूसरी चीज़ें बाद में आएंगी। महिला के विरुद्ध यौन हिंसा की घटनाएं 2016 में लगभग 39,000, 2018 में में देश भर में औसतन प्रत्येक 15 मिनट में एक महिला के साथ बलात्कार हुआ। ये वीडियो करीब में 40 मिनट का होता है, तो आप समझ सकते हैं कि इस वीडियो के ख़त्म होने तक कितनी महिलाओं के साथ हो जाएगा। भारत में 2018 से प्रत्येक वर्ष कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के 400 से अधिक मामले सामने आए हैं। वर्क प्लेस भी उनके लिए सुरक्षित नहीं है, घर भी सुरक्षित नहीं है। अधिकांश मामले, मोर देन 70% ज़्यादा मामले घरेलू लोग शामिल होते हैं, घर के लोग शामिल होते हैं। वर्क प्लेस सुरक्षित नहीं है, सड़क सुरक्षित नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट सुरक्षित नहीं है। आखिर करे तो करे क्या, कहाँ जाएं? क्या केवल कपड़ों का दोष हो सकता है इसमें? बताइए मुझे। सामाजिक जो समस्या होती है उसको आप छोटे से अपने सोच से मत देखा कीजिए, उसको थोड़ा सा ब्रॉड व्यू में देखा कीजिए कि क्या है ये इशू। बलात्कार के 86 मामलों में किशोर शामिल थे, जबकि महिलाओं की गरिमा को ठेस पहुंचाने के 68 मामले दर्ज किए गए हैं। राज्यवार आंकड़े, दिल्ली महिलाओं के विरुद्ध अपराधों की दर सबसे अधिक है, प्रति लाख जनसंख्या पर 144.4 की दर है, सबसे अधिक है पूरे देश में। कहाँ पर? तो राजधानी में, देश की राजधानी में ही सबसे ज़्यादा है। ठीक है। वर्ष 2022 में 14,247 मामले दर्ज किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक 65,743 FIR है। महाराष्ट्र, राजस्थान और पश्चिम बंगाल का स्थान उसके बाद रहा है। यूपी, उसके बाद से महाराष्ट्र, फिर राजस्थान और फिर वेस्ट बंगाल। ठीक है, क्रम देख लीजिए। ठीक है, और भी राज्य हो सकते हैं, लेकिन बात यह है ना कि वहाँ पर दर्ज हुए हैं कि नहीं हुए हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पति के द्वारा या रिलेटिव के द्वारा 31.4% हमले अपने पति के द्वारा या रिलेटिव के द्वारा होते हैं। किडनैपिंग और एडक्शन 19.2% है। और देख ही सकते हैं अलग अलग मामले जो हैं, इन सब का नाम लूँगा मैं तो और भी ज़्यादा वीडियो आपको देर से मिलेगा, इसीलिए मैं थोड़ा सा बच रहा हूँ बोलने से। महिलाओं के विरुद्ध अपराध से निपटने की राह की चुनौतियाँ क्या है? प्रतिशतात्मक सामाजिक मानदंड, यही वो चीज़ है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। आपने देखा होगा कोलकाता केस के बाद भी कि लोग भक्क से मुंह खोल के बोल देते हैं कि कपड़े नहीं पहने थे, बुलावा दे रहे हैं, महिलाएं ही पुरुषों को बुलावा देती हैं, जिसके कारण से पुरुष बेचारे तो निर्दोष हैं, वो अपना पुरुषार्थ बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और रेप कर हो जाता है। तो इस तरह का सोच क्या है? ये 100% प्रतिशतात्मक समाज है, जहाँ पर एक क्राइम के लिए विक्टिम को ही दोषी ठहरा दिया जाता है। ऐसा ही समाज प्रतिशतात्मक समाज कहलाता है, जहाँ पर पुरुष ने क्राइम किया लेकिन दोषी महिला ही हो गई। ये वही समाज की सोच है जो मध्यकालीन भारत में हुआ करता था और वही सोच अभी भी है। खुलेआम आपको बोलते हुए लोग मिलेंगे, माइक पर बोलते हुए मिलेंगे, पुरुष छोड़िए महिलाएं भी यही बोलती हुई मिलेंगी आपको।
महिलाएं ही महिलाओं की शोषक बन जाती हैं कई बार, इस तरह के मामले में वो भी देखा जाता है। खुलेआम बोलते हैं यही सब चीज़ें, तो वो क्या है, पितृसत्तात्मक समाज को दर्शाता है। खाप पंचायतें कठोर लैंगिक मानदंड को लागू करती है, ऐसी प्रथाओं का समर्थन करती है जो महिलाओं की स्वायत्तता को कमजोर करती है। कार्यस्थल पर शोषण, कार्यस्थल महिलाओं का यौन शोषण रोकथाम, निषेध और निवारण अधिनियम 2013 का अधिनियम होने के बावजूद भारत विभिन्न कार्य वातावरण बड़े पैमाने महिलाओं के यौन उत्पीड़न शोषण के मामलों से जूझ रहा है। अभी अभी मलयालम फिल्म इंडस्ट्री पर जो एक समिति का रिपोर्ट आया है उसको लेकर पूरे देश में चर्चा का माहौल बन गया है कि इस तरह का एक छोटा सा फिल्म इंडस्ट्री है मलयालम, कोई बहुत बड़ा नहीं है। उससे बड़े बड़े film industry, Hindi film industry Tamil है, कन्नड़ है, तेलुगु है, ये सब बड़ी फिल्म इंडस्ट्री है। मलयालम तुलनात्मक रूप से छोटा है। वहाँ पर अगर इतने गंभीर मामले देखे गए तो अगर हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की जांच पड़ताल हो जाए या भोजपुरी की जांच पड़ताल हो जाए तो वहाँ पर क्या होगा? तो ये क्या दिखाता है? अभी अभी तो आपको उदाहरण के लिए मैंने बोला है, लिखिएगा इस चीज़ को। आपको मैंने 2 दिन पहले मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की रिपोर्ट के बारे में बताया था, तो उसको आप ऐड कीजिएगा अपने उदाहरण में, आंसर लेखन में, नहीं तो पढ़ने का कोई मतलब बनता ही नहीं, पढ़ के गुजर गए फिर क्या मतलब बनता है। NCRB के आंकड़ों से पता चलता है कार्यस्थल पर 400 से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। मलयालम फिल्म उद्योग में अभी अभी मैंने बताया आपको न्यायमूर्ति हेमा समिति हद से ज़्यादा चर्चा में है, क्योंकि पहली बार इस तरह की चीज़ किया गया है कि भाई फिल्म इंडस्ट्री के अंतर्गत क्या क्या होते हैं उसका पता लगाने के लिए। तो वहाँ पर देखा गया कि महिलाओं से ही सबसे ज़्यादा अपराध उन्हीं के खिलाफ होता है। फिल्म इंडस्ट्री में तो कोई मूर्ख लोग नहीं होते हैं, पढ़े लिखे सो कॉल्ड समाज के सबसे समृद्ध और जागरूक लोग होते हैं जो इन्वायरमेंट जैसे इशू पर एक हो जाते हैं, लेकिन इस इशू पर कोई एक नहीं हो रहा है। बताइए, पढ़ाई से शिक्षा से कोई लेना देना है? यहाँ पर यही मैं देख रहा है भाई, क्या है ये। अगला देखिए, सुरक्षित सार्वजनिक स्थलों की कमी है और सुरक्षित सार्वजनिक स्थलों पर महिलाओं के विरुद्ध अपराध की संभावना बढ़ जाती है। सुरक्षित और पर्याप्त रोशन सड़कों की कमी और पर्याप्त सार्वजनिक परिवहन के कारण उत्पीड़न और हमले हो सकते हैं। उदाहरण के लिए 2012 में जो हुआ था वो ये भी दिखाता है कि भाई किस प्रकार से हुआ था, यानी कि सुरक्षित सार्वजनिक स्थल नहीं है आज भी। सार्वजनिक स्थल जो पब्लिक प्लेस होते हैं वो भी सुरक्षित नहीं है अपने देश में। अपर्याप्त अवसंरचना और संसाधन, कई क्षेत्रों में अपराधों से प्रभावी ढंग से निपटने, अपराधों की जांच करने के लिए पुलिस स्टेशन, फॉरेंसिक प्रयोगशाला, ये सब चीज़ भी नहीं है, ये तो आफ्टर क्राइम प्रोसेस में आता है। कमज़ोर कानून प्रवर्तन और न्यायिक प्रणाली कुछ भी नहीं है अपने यहाँ पर। जितने क्राइम होते हैं और जितने लोगों पर फैसला सुनाकर फैसला को इम्प्लीमेंट किया जाता है उसका दर बहुत ही कम है। बहुत कम ऐसे केसेज मिलेंगे, जैसे 2020 ईस्वी में जो फांसी दिया गया था दिल्ली के जो रेप केस के एक्यूज थे उन लोगों को, तो वो कितने सालों के बाद दिया गया था, 8 वर्ष लग गया उस चीज़ को पूरा करने, जबकि वो फास्ट ट्रैक में किया गया था, फास्ट ट्रैक वाले कोर्ट में किया गया था।
तो क्यों नहीं आप देते? उसके बाद कितने और लोगों को दिया गया, तो हर महीने लटकाने पड़ेगा भाई, इतने हो रहे हैं। अभी वीडियो ख़त्म होने में 19 मिनट का हुआ है, तो आप जोड़ सकते हैं कि भाई एक तो हो चुका है, 15 मिनट में एक होते हैं, 30 मिनट तक वीडियो जाएगा तो 2 हो जाएंगे। आपको तो 30 दिन में एक को लटकाना पड़ेगा, ये करना ही पड़ेगा। अगला देखिए क्या है, NCRB ने बताया कि 2018-2022 की अवधि बलात्कार के लिए दोष सिद्ध दर मात्र 27 से 28% रही है। प्रणालीगत मुद्दे, विधिक और विधि प्रवर्तन में व्याप्त भ्रष्टाचार महिलाओं के विरुद्ध अपराध से निपटने के प्रयास में बाधा उत्पन्न करती है। उदाहरण के लिए बलात्कार कई मामलों में पुलिस प्राथमिकी दर्ज करने में आनाकानी या देर करती है। कोलकाता केस में इतना जघन्य केस था, उसमें भी उन्होंने देरी की। कॉलेज के प्रिंसिपल ने सबसे पहले FIR दर्ज करवाना चाहिए था। किसी वर्क प्लेस पर अगर कुछ होता है तो सबसे पहले जो जिम्मेदारी होती है वो उस वर्क प्लेस के हेड की होती है कि आप सबसे पहले पुलिस को रिपोर्ट करें और FIR दर्ज करवाएं। वो उसने नहीं करवाया, उस पीड़िता के पिता ने करवाया। तो जब इतने बड़े केस में ये हाल है तो छोटे केस को तो लोग इग्नोर ही कर देते होंगे। सामाजिक कलंक और पीड़िता को दोष देना, पीड़िता को दोष देने की प्रवृत्ति अभी मैंने समझाया, महिलाओं को अपराध की रिपोर्ट करने से हतोत्साहित करती है। आप समझ ही सकते हैं कि सामाजिक ताने बाने ही ऐसे हैं, घर के जो महिलाएं हैं वही बोलेंगी कि बदनाम हो जाएगी, मत करो, है ना। लैंगिक असमानता और सांस्कृतिक दृष्टिकोण, शिक्षा, रोजगार अवसर, निर्णय लेने की शक्ति, पारंपरिक मान्यताओं और प्रथाओं में व्याप्त असमानताएं महिलाओं की भेद्यता में योगदान करती। उदाहरण के कुछ समुदाय में बाल विवाह और महिलाओं के आवाजाही प्रतिबंध जैसी प्रथाएं आम हैं। बाल विवाह भले ही गलत प्रथा हो, लेकिन उसको आप बलात्कार से नहीं जोड़ सकते हैं, ठीक है। जो बाल विवाह की प्रथा है राजस्थान में, उसमें बच्चों के बच्चों से शादी की जाती है, ठीक है। तो ये मैं कह रहा हूँ कि ये भी इशू है, लेकिन इस इशू से ये जुड़ा हुआ नहीं है, दोनों अलग अलग इशू हैं। शिक्षा और जागरूकता की कमी, यही वो चीज़ है। मैंने आपको शुरुआत में एक शब्द बोला था, टैबो बन जाता है। बचपन से ही अगर स्कूल से शुरू किया जाए, प्राथमिक स्कूल से, बच्चों वाले स्कूल से, बिल्कुल LKG UKG से, दो अलग अलग जो आप बिठाते हैं दोनों साइड, एक तरफ वुमेन बैठती हैं, एक तरफ मैन बैठते हैं, बच्चे बैठते हैं बॉय और एक तरफ गर्ल, इनको एक करके बिठाइए आप, जिससे वो साथ में बड़े हों। साथ में जो बड़े होते हैं उनमें एक दूसरे के प्रति को लेकर टैबो नहीं बन पाता है, ठीक है, अनजान नहीं होते हैं वो एक दूसरे को लेकर। और एजुकेशन आपको देना पड़ेगा, ठीक है, एजुकेशन आपको देना पड़ेगा, तभी जाके आप इस चीज़ को कम कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा क्या किस चीज़ की ज़रूरत है? जागरूकता, मानसिक लेवल पर जागरूकता कि वो वुमेन है बस, और इतना ही है बस, बात ख़त्म, और कुछ नहीं है।
ठीक है। आर्थिक निर्भरता, घरेलू हिंसा, प्रौद्योगिकी और साइबर खतरे, ये सब चीज़ें जोड़ दी है इन्होंने। स्टॉकिंग, बुलिंग, ये सब भी होता है, साइबर बुलिंग। तो ये सब समस्याएं मैंने आपको कारण बताया है, उसका क्या भी वर्तमान में स्थिति है ये बताया है, समाधान आप ढूंढेंगे। कुछ एक्ट की हम लोग चर्चा कर लें जो बनाए गए हैं भारत में महिलाओं को लेकर, उनको सुरक्षित माहौल देने को लेकर। जैसे कार्यस्थल पर शोषण रोकने के लिए विशाखा गाइडलाइन बनाया गया था 2013 में, ये बहुत ही हद तक कार्यस्थल पर शोषण को रोकता है। सी बॉक्स की अवधारणा लाई गई थी कार्यस्थल पर लगाने के लिए। सी बॉक्स क्या होता है? तो हर कार्यस्थल पर एक बॉक्स जैसा होता है जहां पर अगर किसी महिला के साथ कुछ हो रहा है तो अपना दर्ज करवा सकते हैं, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी। और हर कार्यस्थल पर महिलाओं की सुरक्षा को लेकर एक कमेटी काम करेगी जो उनसे जुड़े हुए मामले को देखेगी। दंड विधि 2013 में अधिनियम बनाया गया था सर्वाइवर्स के लिए, स्टॉकिंग वगैरह के लिए कि भाई उनको बचाया जा सके। अधिनियम में पीछा करते स्टॉकिंग या फिर किसी भी तरह से महिलाओं को अगर आप परेशान कर रहे हैं तो उसमें आप कठोर दंड की सज़ा सुनाई जाती है। यौन अपराध से बच्चों के संरक्षण को लेकर पॉक्सो भी बनाया गया है, इसको भी ध्यान रखिएगा। विधिक ढांचा भी मैंने आपको बताया है, कारण बताया है, वर्तमान स्थिति बताई है। समाधान आप ढूंढेंगे, समाधान मैं नहीं बताऊंगा आपको। समाधान ढूंढिए, सोचिए क्या समाधान हो सकता है। कई सारी चीज़ें तो मैंने आपको समाधान बताई है, बाकी आप सोचेंगे। नेक्स्ट टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगला न्यूज़ जो है एमपॉक्स से रिलेटेड है। एमपॉक्स धीरे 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 करके बहुत ही ज़्यादा फैल रहा है। थाईलैंड में एक स्ट्रेन मिला है, एक नया स्ट्रेन में, जिसको क्या कहा गया है, क्लैड 1b। अब ये क्यों आपको याद रखना है? अफ्रीका के बाहर दुनिया में केवल दूसरा ही मामला इस वेरिएंट का दर्ज किया गया है। एशिया का क्लैड 1b मामला दर्ज करने का पहला मामला है पूरे एशिया में, पूरे एशिया कॉन्टिनेंट में पहला मामला जो क्लैड 1b strain का दर्ज किया गया, ये थाईलैंड में दर्ज किया गया है। 66 ईयर ओल्ड एक यूरोपियन आदमी है जो थाईलैंड में पहुंचा था और वहीं पर इस मामले को दर्ज किया गया है। कृपया इसको ध्यान में रखें कि कहाँ पर इस तरह का स्ट्रेन पहली बार दर्ज किया गया है। क्यों ये इतना ज़्यादा कंसर्न है? क्योंकि यही वो स्ट्रेन है जिसको लेकर जो विशेषज्ञ हैं, जो डॉक्टर्स हैं अलग अलग, वो कंसर्न जाहिर कर रहे हैं कि ये बड़ा खतरनाक साबित हो सकता है और यही वो स्ट्रेन है जिसका सबसे ज़्यादा फैलने की संभावना भी दर्ज की जा रही है। इसको ज़रूर याद रखिएगा। इस स्ट्रेन का पहला मामला जो है ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में दर्ज किया गया था। एशिया में पहला मामला थाईलैंड में दर्ज किया गया है। पूरे दुनिया में भी दो ही मामले इस तरह के दर्ज किए गए हैं। अफ्रीका के बाद कहाँ पर, तो अफ्रीका में दर्ज किया, एशिया में थाईलैंड में दर्ज किया गया है। अफ्रीका के बाहर ये पहला मामला है इस स्ट्रेन का। इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये स्ट्रेन के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा ये शब्द क्या है, तो ये जुड़ा हुआ है किससे, तो ये जुड़ा हुआ है अपने एमपॉक्स वायरस से। एमपॉक्स के बारे में आपको बता चुका हूँ, जिसका टीका भी उपलब्ध है। ये कोरोना के जैसे बहुत बड़ी महामारी तो नहीं फैला सकता है, लेकिन फिर भी फैल रहा है। मोर्टेलिटी रेट भी कम है इसमें, बहुत ही कम है, मतलब लोगों की मृत्यु नहीं होती है 9 के बराबर में। फिर भी अफ्रीका में जहाँ पर बहुत हद तक फैल गया वहाँ पर 400 से 500 लोगों की मृत्यु हुई थी। इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है न्यूज़। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के बारे में मैंने आपको डिटेल में समझाया था कि कौन कौन से पुरस्कार किसको किसको दिया जाता है, और डिटेल में मैंने आपको शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार भी बताया था, कैसे प्रदान किया जाता है, ये सब भी बताया था। तो फर्स्ट एवर राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार का बंटवारा कल राष्ट्रपति महोदया ने किया और IISc के डायरेक्टर, पूर्व डायरेक्टर गोविंद राजन पद्मनाभन जी जो हैं, इनको भारत का पहला राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनको ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि इनका नाम IISc के पूर्व डायरेक्टर हैं। इसके अलावा 13 विज्ञान श्री पुरस्कार, 18 विज्ञान युवा शांति पुरस्कार, भटनागर पुरस्कार दिया जाएगा। इन सभी को मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ। कल इसका बंटवारा हुआ है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। 22 अगस्त को इसका बंटवारा हुआ है। 23 अगस्त के न्यूज़पेपर डिस्कशन हम लोग पढ़ रहे हैं और मैंने आपको 1 अगस्त या 11 अगस्त के आसपास देखिएगा, मैंने आपको डिटेल में राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार कितने कैटेगरी में होते हैं, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार क्या होता है, ये सब मैंने आपको पढ़ाया है। ध्यान में रखना है। स्टेटमेंट बनाकर ये आपसे पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट बनाकर भी पूछा जा सकता है। जैसे यो युवा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है, ये कितने एज तक के लोगों को दिया जाता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इस बार बंटवारा हुआ है पहली बार, इसलिए इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा, अच्छे से इसको कवर कर लीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं हम लोग, जिसमें गवर्नमेंट जो है इंटर्नशिप पोर्टल बना रही है, इंटर्नशिप पोर्टल बना रही है। Internship portal in the works, मतलब कि काम चल रहा है इस पर। Will match skill set with opportunity. इसमें ये कहा गया है कि आपके पास जो स्किल सेट होगा, स्किल सेट का मतलब जैसे आप अपना रिज्यूमे बनाते हैं ना, तो रिज्यूमे में आप लिखते हैं कि भाई आपको वर्ड पर काम करना आता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर काम करना आता है, आपको एक्सेल भी काम करना आता है। मान लीजिए आपने AI का सर्टिफिकेशन कहीं से लिया हुआ है, या साइबर में आप काम कर सकते हैं, साइबर सिक्योरिटी के लिए काम कर सकते हैं, या आपको टाइपिंग बहुत अच्छी आती है। अगर छोटे स्किल की हम लोग बात करें, वर्ड वगैरह तो छोटा स्किल ही हो गया। जैसे कई सारे लोग कंप्यूटर का कोर्स करते, BCA MCA किए हुए तो उनका वो स्किल हो गया। या BTech हैं आप, तो BTech केवल स्किल नहीं होता, डिग्री होता है। स्किल आपको फिर बाद में जोड़ना पड़ता है। जैसे एंड्रॉयड सिस्टम, एंड्रॉयड पर आप काम कर लेते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ती हैं। तो इसको क्या कहा जाता है, स्किल सेट है। इसमें स्किल सेट का मतलब कि आपके पास ये एक कौशल है। कई सारे लोगों के पास बोलने का बहुत अच्छा कौशल होता है, इंग्लिश हिंदी में बात करने का, तो BPO वगैरह में जाते हैं, कॉल सेंटर वगैरह में काम करने के लिए। तो अलग अलग स्किल सेट के साथ, जैसे आप प्रतिभागी होंगे, आपने ग्रेजुएशन किया तो आपका एक, जैसे लिंक्डइन आपने कभी खोला है क्या? जॉब वालों के लिए लिंक्डइन होता है, बहुत पहले मैं चलाता था, फिर बंद कर दिया। लिंक्डइन इसी तरह का एक पोर्टल है, लेकिन वहाँ पर जॉब वगैरह का सर्च होता है। लेकिन ये भारत सरकार किसके बना रही है, तो इंटर्नशिप के लिए, इंटर्नशिप के लिए भारत सरकार बना रही है, इंटर्नशिप के लिए बना रही है। इसमें क्या होगा, जैसे आपने ग्रेजुएशन किया या अभी आप ग्रेजुएशन करने वाले हैं, तो क्या होगा कि आप अपना स्किल सेट यहाँ पर डाल दीजिए। अब किसी कंपनी को उस स्किल सेट का नया नया कोई बंदा चाहिए, कम पैसा देना पड़ता है क्योंकि, है ना, तो वो आपको हायर कर सकती है, वो आपको हायर कर सकती है, आपको 5,000 6,000 रुपये पर मंथ दे सकती है, इसमें ये कहा गया है। इसी न्यूज़ को ज़रा हम डिटेल में समझेंगे और इसको कहाँ से जोड़ेंगे आप, तो रोज़गार से जोड़ेंगे, और जो भारत सरकार ने बजट में इसका प्रावधान लाया है तो बजट भी आपका एक टॉपिक इससे तैयार हो जाएगा। देखिए क्या है ये पूरा का पूरा योजना। उसी इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़ को मैंने डिटेल में निकाल कर उसको ट्रांसलेट करके आपके लिए लाया है भाई कि अब समझ जाएं इसमें क्या है, कौन सा मंत्रालय, सबसे पहले कौन सा चीज़, तो मंत्रालय बंधुओं पीटी फैक्ट पर आ जाइए। कॉर्पोरेट मामले का मंत्रालय जो है वो इस पर काम कर रही है। अगले 2 सप्ताह में इंटर्नशिप योजना के लिए दिशा निर्देश की घोषणा कर देगा। काम चल रहा है, अगले 2 सप्ताह में इस पर SOP वगैरह जारी कर दिए जाएंगे, जिसके बाद पोर्टल को संभावित आवेदकों के लिए सक्रिय कर दिया जाएगा। पोर्टल ओपन हो जाएगा और आप अगर आवेदन करना चाहें तो आप भी इस पर जुड़ सकते हैं। बस आपको अपना स्किल सेट देना पड़ेगा। अब मैंने एक बार और बोला था कि कभी अगर आपको लगे कि आप भाई आपको रोज़गार क्यों नहीं मिल पा रहा है, तो अपना रिज्यूम बनाइए, देखिए कि उस रिज्यूम में सच सच में आप क्या क्या लिख सकते हैं। रिज्यूम में रिज्यूम तो बनाना आता होगा, आप कैनवा या फिर पिकार्ट या फिर गूगल डॉक्स, माइक्रोसॉफ्ट जो वर्ड होता है उसके ऑनलाइन पोर्टल पर जाएंगे तो वहाँ पर रिज्यूम का फॉर्मेट बना होता है, बस उसमें नाम और फोटो वगैरह आपको लगाना होता है। कैनवा वगैरह पर भी हो जाता है, ये सब ऐप हैं। इतना चीज़ पता होना चाहिए आज के ज़माने में। रिज्यूम बनाइएगा, उस पर देखिएगा कि आपसे जब उसमें स्किल वाले कॉलम में जाएंगे आप तो वहाँ पर क्या क्या लिख सकते हैं आप। दरअसल में आपकी गहराई उतनी ही है, ठीक है। कोई भी आपका डिग्री, आपको शकल देखकर आपको जॉब नहीं देता है, सामान्य तौर पर आपका स्किल देखता है। तो आपके अंदर अगर स्किल है, कौशल है, तो कोई ये नहीं देखेगा कि आप मैट्रिक में फेल हुए थे कि 12th में फेल हुए थे, या ग्रेजुएशन आपके 50% है या 95% है। अगर आपके पास स्किल है तो आपको मिल जाएगा, अगर आपके पास स्किल नहीं है तो आप कोई भी हैं, आपको जॉब नहीं मिलता है। इसी तरह से काम होता है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, स्किल सेट को अपॉर्चुनिटी से मैच करेगी गवर्नमेंट। अपॉर्चुनिटी यानी कि कहीं पर कोई अवसर उत्पन्न हुआ है और आपके पास में कौशल है तो आप वहाँ पर जाकर जुड़िए और 5,000 6,000 जो शुरुआत में कॉलेज के दिनों में कोई कम नहीं होता है, उतना आपको इंटर्नशिप में मिल जाएगा। अभी तो फ्री का इंटर्नशिप हो जाता है कई सारे जगहों पर। जिसके बाद पोर्टल को संभावित आवेदकों के लिए सक्रिय कर दिया जाएगा। बजट में घोषित विशेष पैकेज के तहत युवाओं को देश के 500 शीर्ष कंपनियों के साथ सीधे इंटर्नशिप के लिए आवेदन करने में सक्षम बनाने के लिए नया पोर्टल बनाया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक थोड़ा सा लोचा है। लोचा क्या है भाई? तो लोचा ये है इसमें कि पहले गवर्नमेंट ने बजट में बोला था कि ये हम मैंडेटरी करने जा रहे हैं कंपनियों के लिए, मैंडेटरी करने जा रहे हैं, अनिवार्य करने जा रहे हैं हम, है ना।
लेकिन बाद में गवर्नमेंट ने बोला कि नाराज़ क्यों हो रहे हो आप लोग कंपनियों को, हम मैंडेटरी नहीं करेंगे, आपकी अपनी इच्छा पर होगी। तो अब कितनी कंपनियां अपना इच्छा जाहिर करती हैं वो तो देखने वाली बात होगी। देखिए यहाँ पर क्या है कि पोर्टल आवेदकों कौशल सेट को कंपनियों द्वारा प्रदान किए जाने वाले इंटर्नशिप अवसरों के प्रकार से मिलाने की सुविधा प्रदान करेगा। कॉर्पोरेट मामलों का मंत्रालय 2 सप्ताह में इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर देगा और आवेदकों के लिए सक्रिय कर दिया जाएगा। इसका उद्देश्य देश के युवाओं को कोई मौजूदा डेटाबेस पोर्टल अपलोड करना नहीं होगा, क्योंकि हो सकता है कुछ लोग इस इंटर्नशिप योजना का विकल्प ना चुनना चाहें। इसके बजाय कंपनियां अपने इंटर्नशिप अवसरों को सूचीबद्ध करेंगी। मतलब कंपनियां अपना पोर्टल ओपन करेंगी, भाई साहब हमको इतने इतने लोग इस स्किल के साथ चाहिए, इस स्किल के साथ हमें 50 लोग चाहिए, आप अगर आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन कीजिए, है ना। जिससे पोर्टल पर सूचनाओं का मुक्त प्रवाह संभव हो पाएगा। एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने इंडियन एक्सप्रेस को जो बताया था। एनडीए सरकार द्वारा 23 जुलाई को प्रस्तुत 24-25 के केंद्रीय बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2 लाख करोड़ रुपए के कुल परिव्यय के साथ रोजगार और कौशल के प्रधानमंत्री पैकेज की घोषणा की थी। सरकार यह सुनिश्चित करने को उत्सुक है कि हाशिए पर रहने वाले लोग, विशेष रूप से कम कुशल और कम रोजगार योग्य लोग इस इंटर्नशिप योजना का अधिकतम लाभ उठा सकें। सरकार ने ऐसा बोला है, लेकिन ऐसा सच्चाई में तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। जो कम कुशल लोग होंगे उनको नहीं मिलेगा। एप्लीकेशन आते हैं चपरासी पद के लिए, वहाँ पर पीएचडी के लोग तक अप्लाई कर देते हैं। भारत में बेरोजगारी की वो स्थिति है। तो इंटर्नशिप के लिए अगर कोई भी कंपनी 50 भी निकालेगी, 50 पद भी निकालेगी, तो वहाँ पर स्किल्ड वाले भारी संख्या में लोग अप्लाई कर देंगे। अब अगर बहुत सारे लोग हाई स्किल्ड वाले आपको उसी पैसे पर मिल रहे हैं, आप सोचिए आप किसी कंपनी का मालिक हैं, आपको 5000 में काम करने के लिए अच्छे खासे स्किल वाले लोग मिल रहे हैं, तो आप कम स्किल वाले लोगों को क्यों रखोगे? सीधी सी सवाल है भाई, नहीं रखोगे, बोलोगे नहीं नहीं रखेंगे हम, क्योंकि हमें उसी दाम पर एक अच्छा खासा स्किल्ड बंदा मिल रहा है, है ना। अब यहाँ पर बात इस चीज़ के था भाई ये पैसा कहाँ से देगी कंपनियाँ, तो ये पैसा देगी वो CSR से। CSR fund, CSR fund क्या होता है? Company social responsibility, company social responsibility. इसके तहत जो भी कंपनी देश में बड़ी कंपनियां काम करती हैं, जो भी बड़ी कंपनियां काम करती हैं, उन सभी का एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, सामाजिक जिम्मेदारी होती है कि वो देश से केवल पैसा ही नहीं कमाएंगी बल्कि CSR fund में पैसा भी खर्चा करेंगी। CSR fund का मतलब देश के सामाजिक उत्थान के लिए भी थोड़ा बहुत काम करेंगी। जैसे मान लीजिए विप्रो है, तो विप्रो का ये कर्तव्य बनता है कि वो CSR के लिए पैसा खर्च करे। CSR 2 या 3 वर्षों के जो भी कंपनी के लाभ होते हैं उस पर 2 या 3% के आसपास में लगाया जाता है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी रकम हो जाती है। आप अगर लाख करोड़ की कंपनी का कारोबार है 1-2 साल का, उस पर 2 या 3% निकालेंगे तो अच्छा खासा अमाउंट हो जाता है। तो भारत सरकार ने ये सुविधा दी है कि CSR का फंड आप इसमें उपयोग कर सकते हैं, जिससे कंपनियां भी हिचके ना और वो खर्चा कर सकें CSR fund के तहत।
इंटर्नशिप देने में। इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। CSR fund से प्रशिक्षण लागत और इंटर्नशिप लागत का 10% का वहन करेंगे, ये भी इसमें बोला गया है। 12 महीनों के लिए वास्तविक जीवन के कारोबारी माहौल, विभिन्न व्यवसाय के रोजगार के अवसरों का अनुभव मिलेगा। 5,000 रुपये प्रति माह का इंटर्नशिप भत्ता भी मिल सकता है। इसको जरूर ध्यान रखिएगा इस योजना को। नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। अगला देखिए क्या अगला टॉपिक है, ये बिहार के लिए शानदार सा टॉपिक है और पीटी का एक सवाल तो मान ही लीजिए पक्का गारंटेड ही हो गया। इसकी घोषणा, ऑफिशियल घोषणा जल्द ही 1 से 2 सप्ताह में बिहार सरकार कर देगी। फिलहाल न्यूज़पेपर में ये आने लग गया है। परम बुद्ध, परम बुद्ध क्या है? बिहार का पहला सुपर कंप्यूटर परम बुद्ध, परम बुद्ध को तैयार किया गया, बिहार में तैयार किया गया है इसको। इसकी टेस्टिंग वगैरह BHU वगैरह में की गई है और ये सफल हुआ है। परम बुद्ध इसका नाम है, इंग्लिश में परम बुद्धा कह देते हैं क्योंकि बुद्ध को बुद्धा कहते हैं, अशोक को अशोका कह देते हैं, तो परम बुद्ध इसका नाम है, ध्यान रखिएगा इसको। पटना के सीडेक केंद्र में AI आधारित सुपर कंप्यूटर परम बुद्ध का निर्माण किया गया है। ये AI से सुसज्जित है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी इसमें इम्प्लीमेंट किया गया है, इसमें जोड़ा गया है, तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। AI पर आधारित सुपर कंप्यूटर परम बुद्ध का निर्माण सीडेक केंद्र पटना में किया गया है, जो बिहार का पहला सुपर कंप्यूटर होगा बिहार में निर्मित। इससे पहले IIT Patna में एक सुपर कंप्यूटर लगाया गया था, लेकिन फिलहाल में बिहार के ही सीडेक सेंटर जो है उसी के द्वारा इसको बनाया गया है, परम बुद्ध सुपर कंप्यूटर को। बिहार ने अब सुपर कंप्यूटर बड़ा कमाल। पटना में मौजूद CDAC centre for development of advance computing, ये भारत सरकार का एक विभाग है, ने राज्य का पहला सुपर कंप्यूटर परम बुद्ध बनाया है। यह कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है। परम बुद्ध कई क्षेत्रों में टेस्टिंग की जा चुकी है, अब यह पूरी तरह से काम करने के लिए तैयार हो गया है। जल्दी से आधिकारिक तौर पर बिहार की सरकार लॉन्च करेगी और ये बिहार में निर्मित पहला सुपर कंप्यूटर होगा। परम बुद्ध के निर्माण के साथ ही बिहार उन राज्यों की श्रेणी में शामिल हो गया है जहां इस तरह के आधुनिक कंप्यूटर मौजूद हैं और उनका निर्माण भी किया जा सकता है। IIT Patna CDAC जो है इन्होंने शानदार काम किया है और इसका निर्माण किया। IIT Patna बहुत ही अच्छा काम करे, कई सारे प्रोफेसर्स का नाम दुनिया के चुनिंदा प्रोफेसरों में आता है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, टॉप के साइंटिस्ट में IIT Patna के प्रोफेसर्स का भी नाम आता है। तो सीडैक सेंटर पटना ने परम बुद्ध सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया है, इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और आज का वीडियो यहीं पर एंड होता है। रूस यूक्रेन की यात्रा पर जो प्रधानमंत्री महोदय गए हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में भारत और यूक्रेन के रिलेशन को जब डिस्कस करेंगे तो उसमें समझेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही है। Thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए।